हेलो फ्रेंड्स आज हम सेंपल पेपर अन्सॉल्ट सेंपल पेपर नंबर वन का सेक्शन भी पार्ट है इसका कोश्चन नंबर 21 सॉल्ट करेंगे इसका कोश्चन में दिया है find the quadratic polynomial the sum and product of whose zeros are 5.6 and 1.3 तो हम इसमें लिखेंगे let the quadratic polynomial है हमारा ax square plus bx plus c is equal to 0 तो इसमें आ जगा हमारा sum of zeros तो sum of zeros हमें दिया हुए 5.6 तो यहां जगा हमारा 5.6 and product of zeros क्या है हमारा product of zeros तो यह हमारा that is c upon a तो यह हमारा 1.3 तो अब इसमें हमारा sum of zeros 5.6 is equal to minus b upon a के equal होता है हमारा sum of zeros. तो इसमें हम लेंगे minus b जो हमारा है वो 5 के equal हो जाएगा तो minus b जो हमारा हो is equal to 5 तो b आ जागा हमारा minus 5 आ जागा. एंड a की बलू हमारी 6 आ रही है जहां पर a की बलू हम ले जाएगे 3 तो यह c की value आ रही है 1 तो यहां a की value 6 आ रही है तो हम a की value बड़ी लेंगे तो यहां पर हम लेंगे इसको लेंगे 2 upon 6 ओके तो a की value आ जाएगी हमारी 6 यहां भी हमारी a की value 6 हो जाएगी और minus b की value 5 है तो इसलिए b की value आ जाएगी मारी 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 तो एकी वैल्य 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 2 is equal to 0 तो यहाँ जाएगा 6x square minus 5x plus 2 is equal to 0 तो यह हमारा polynomial बन गया है और इसका हम सम देखें तो sum of the zeros हमारा 5.6 and product of zeros 1.3 तो इसको हम चेक भी कर लेते हैं sum कितना आएगा sum of zeros minus b.a तो यह कितना हमारा minus 5 तो minus b के value minus 5 है तो minus 5 upon a के value 6 आगई तो जाएगा 5.6 तो वही सम आगया and product of zeros कितना हमारा आ रहा है product of zeros तो यह हमारा c upon a तो c कितना हमारा 2 2 upon यह हमारा c है and a हमारा है 6 तो 2 upon 6 is equal to 1.3 पॉड़क्ट भी हमारा 1.3 है that is यह हमारा polynomial बिल्कुल सही है यह मारा answer है okay and a thanks and thanks for watching